नमस्कार आप देख रहे हैं न्यूजवल इंडिया आपके साथ मैं हूँ का आजोल नराय हमारी देश में अनेक प्रकार के धर्मजवाती के लोग बसते हैं जो अपनी अपनी मानिताओं के अनुसार काम करते हैं ऐसी एक मानिताओ पेली भी जिले में भी देखने को मिली है जहां पर पांच दिन के चलने वाले सेला बाबा के सालाना उर्स में लोग लाखों की तादाद पे पहुँचकर अपने दिल की मुराद मांगते हैं और मुराद पूरी होने के बाद बाबा की मजार पर मुर्गा भेट करते हैं चलिए जानते हैं इस दिर्चस्प किस्से की बारे में बाबा की मजार पर सर टेकते हैं मुर्गे बाबा की मजार पर किया जाता है मुर्गा भेट मेले में मिलते हैं 300 से 900 रुपय तक का मुर्गा हर साल लोग करते हैं इस मेले का इंतिजार होली के बाद के पहले शुकरवार से शुरू होने वाले पांच दिन के सेला बाबा के उर्स में पूरे हिंदुस्तान की लोग यहां आते हैं जिसमें बड़ी तादात में मुस्लिम भी होते हैं ये लोग बाबा के दर्बार में दुआ मांगने के लिए आते हैं बताया जाता है कि लगबाग 1500 साल पुरानी ये मजार तैसिल कलिनगर के सेला जगा पर जंगल के बीचो बीच बनी हुई है जिसके दूर दूर तक मानता है मजार की देखभल करने वाले अब्दुल लतीफ खान का कहना है कि इस पांच दिन चलने वाले उर्स में हिंदु मुस्लिम सभी जाते के लोग बाबा को अपनी मानता के अनुसार मुर्गा भीट करते हैं कहा ये भी जाता है कि बाबा को भूजन में मुर्गे का मीट बहुत पसंद था इसलिए इस मजार पर अब भी मुर्गा भेट किया जाता है मजार पर आने वाले जायरीन बाबा की मजार पर ज्वाकर मुर्गे का सर बाबा की मजार पर ठेकते हैं उसके बाद मुर्गी को वहीं हलाल कर उसका मीट बना कर लोगों में प्रसाद स्वरूप बाट देते हैं पांच दिन चलने वाले मेले में लाखों की संख्या में मजार पर मुर्गा चड़ा दिया जाता है दूदूर से मेले में देखा जा सकता है कि सैक्रू के संख्या में मुर्गे की दुकाने सजी हुई है ये मुर्गा यहां पर तीन सो से नौ सो रुपए तक के मिलते हैं करीब हजारों से मुर्गे चड़ जाते हैं। मुर्गा आता है करीब दो सो रुपए से लेके 500, 600, 800, 900 तक का मुर्गा आता है। बड़ा मुर्गा करीब 4 किलो तक का मुर्गा होता है। नौ सो हजार तक का हो जाता है। तीन दिन में कितने चड़ जाते हैं। वियरो रिपोर्ट नीजवाल इंडिया तो देखा आपने किस तरह से भारत में अपनी अपनी मानताओं के अनुसार लोग पीर मजार मंदर मजजित को मानते हैं इस खास रिपोर्ट में इतना ही आप बने रहें नीजवाल इंडिया के साथ